अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा, आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy। आज हम लोग Class 9 के chapter 6 Gravitation के Numericals को सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, इस चैप्टर के अंदर अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा, आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy। आज हम लोग सॉल्व करेंगे Class 9 के Unit 6 यानी कि Gravitation के Numericals। बुक खोल लो ताकि न्यूमेरिकल नज़र आते रहें, या फिर न्यूमेरिकल यहाँ पे लिखे हुए भी हैं तो आप यहाँ से पढ़ के और सोल्यूशन को समझ सकते हो। ठीक है जी, तो स्टार्ट करते हैं विद क्वेश्चन फोर। पहला जो न्यूमेरिकल है वो क्वेश्चन फोर है। Determine the gravitational force of attraction. Gravitational force of attraction मालूम करनी है। ठीक है, यानी कि बेसिकली हमें मालूम करनी है force between Urwa and Ayesha। ठीक है ना, दो गर्ल्स हैं उनके दरमियान की gravitational force मालूम करनी है। Standing at a distance of 50 metre apart. दोनों के दरमियान का जो distance है जिसको हम आर से शो करते हैं वो गिवन है यहाँ पर 50 मीटर के बराबर। The mass of Urwa, एक गर्ल का मास जिसको हम एम वन कह सकते हैं 60 kg है, and that of Ayesha, Ayesha का मास जो है वो 60 किलोग्राम है, यानी कि इसके मास को हम कर सकते हैं एम टू। तो बेसिकली gravitational force की बात हो रही है तो gravitational force का एक ही फार्मूला है जो हम यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने चैप्टर नंबर 6 Gravitation पढ़ा है, वैसे उसका लेक्चर अपलोडेड है, तो ठीक है, डेटा बनाते हैं सबसे पहले, फिर देखते हैं कि किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए। तो सबसे पहली बात हमें मालूम करनी है gravitational force. तो डेटा के अंदर मेंशन कर देते हैं कि हमने फाइंड करनी है gravitational force, जिसे हम शो करते हैं एफ से। ठीक है, और क्या गिवन है, distance गिवन है हमें, जिसको न्यूटन लॉ ऑफ Gravitation के अंदर आर से शो करते हैं, ये आ गया 50 मीटर्स। इसके अलावा दो मासेज हमें गिवन है। ठीक है, mass of one girl M one कर देता हूँ, चलो ठीक है, 60 किलोग्राम, और दूसरा मास हमें गिवन है 70 किलोग्राम। और बात हो रही है यहाँ पे gravitational force की, तो हो सकता है कि डेटा में आपको पेपर में ग्रेविटेशनल कांस्टेंट गिवन हो, नहीं भी गिवन हो तो आपने याद भी रखना है 6.67 10 raise to the power minus eleven newton metre square per K G का स्क्वायर। ठीक है ना, ये वैल्यू आपने याद भी रखनी है, वैसे चांसेस ये हैं कि गिवन ही होगा। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहली बात हम इस्तेमाल करने वाले हैं according to Newton's law of Gravitation. हम बेसिकली इस्तेमाल करेंगे न्यूटन्स लॉ ऑफ Gravitation को, जिसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है F बराबर होता है capital G gravitational constant, M one पहले ऑब्जेक्ट का मास, एम टू दूसरे ऑब्जेक्ट का मास और आर स्क्वायर यानी कि उनके दरमियान का जो distance है वो जो है इधर लिखा जाएगा। तो डेटा ऊपर से देख के पुट कर देते हैं क्या क्या डेटा गिवन है। वैल्यू ऑफ जी कांस्टेंट होती है six point six seven ten raise to the power minus eleven. M one कितना है, एम वन है सिक्सटी, एम टू कितना है, एम टू है सेवेंटी और डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर दोनों के नीचे लिखा जा सकता है और वो गिवन है फिफ्टी का स्क्वायर। अब याद रखिए एक्सपोनेंट के अंदर सवाल है और एक्सपोनेंट्स आमतौर पे साइंटिफिक कैलकुलेटर से सॉल्व करते हैं, बट हमारे पेपर में तो हमें उसको सिंपल कैलकुलेटर से करना है। तो तरीक़ेकार ये है कि नंबर्स को एक साथ लिखो, उनको मल्टीप्लाई कराओ और एक्सपोनेंट को अलग कर लो। फिफ्टी का स्क्वायर ये सब मैंने अलग कर लिया और एक्सपोनेंट जो लिखा हुआ है इसको अलग कर लिया। तो सिर्फ आप नंबर्स को मल्टीप्लाई कराओ, बाकी अपने आप सेट हो जाएगा। Six point six seven into sixty into seventy, ये कितना आंसर आ गया, ये आ गया two eight zero one four divided by fifty का आपको करना पड़ेगा स्क्वायर। फिफ्टी का स्क्वायर होता है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और यहाँ पे लिखा हुआ है ten raise to the power minus eleven. So two eight zero one four divided by two thousand five hundred, ये आ जाएगा हमारे पास eleven point two ten raise to the power minus eleven. ठीक है, तो जो फोर्स होगी उन दोनों गर्ल्स के दरमियान की वो इतनी होगी ten raise to the power minus eleven, ना होने के बराबर है। तभी तो ऐसा कभी भी जो है वो दो गर्ल्स आपस में gravitational force को ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगी, क्योंकि उनके दरमियान की जो gravitational force है वो ना होने के बराबर है। Ten raise to the power minus eleven newton तो हम महसूस कर ही नहीं सकते। ठीक है जी, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्स का बी पार्ट। सिक्स के बी में लिखा है Weight of Rani, एक लड़की है जिसका जो है वो वेट गिवन है, ये आ गया डब्ल्यू और अर्थ के ऊपर इतना है, तो बताइए उसका मास कितना होगा। अर्थ पर ही मास आपको मालूम करना है। ये आसान वाले सवाल हैं थोड़ा सा वेट के फॉर्मूले की प्रैक्टिस करने के लिए। तो सबसे पहले हमें क्या चीज़ गिवन है, हमें गिवन है वेट, किसी भी गर्ल का नाम वो कुछ भी कर सकते हैं। तो रानी का वेट डब्ल्यू से शो करते हैं वेट को, ये आ गया फोर फिफ्टी न्यूटन। ठीक है, और हमें मास मालूम करना है, mass of Rani जिसको हम शो कर देते हैं एम से, ये हमें मालूम करना है। और एक चीज़ जो कि आपने याद रखनी है या हो सकता है कि गिवन भी हो, value of G on the surface of earth. G की वैल्यू होती है जो कि अर्थ पर nine point eight metre per second square होती है, या आप टेन से भी सॉल्व कर सकते हो। ठीक है ना, अगर गिवन नहीं है तो आप नाइन पॉइंट एट ज़्यादा बेहतर है, अदरवाइज टेन से भी सॉल्व कर, कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो according to the definition of weight, अगर मैं इस्तेमाल करता हूँ वेट की डेफिनेशन, तो W बराबर होता है एम जी के।
और क्योंकि इस बार मुझे m मालूम करना है तो थोड़ा सा आपको अरेंज करना पड़ेगा। तो W बराबर आ जाएगा, W over g बराबर आ जाएगा m के। G इधर मल्टीप्लाई हो रहा था, इस तरफ जाके डिवाइड हो गया। सो m को अलग करो, W आ जाएगा 450 divided by value of g, यानी कि 9.8। सो 450 डिवाइडेड बाय 9.8 ये बराबर आता है 45.9 के, ठीक है जी, 45.91 या 45 बहुत है किलोग्राम। और अगर इसको 10 से सॉल्व करते तो 45 आ जाता। तो बेहतर ये है कि 9.8 ज़्यादा बेहतर आंसर देता है, तो आप 9.8 से ही सॉल्व करेंगे। हाँ, अगर किसी क्वेश्चन के अंदर बोल दें कि भाई आप 10 लें तो भाई उनकी मर्जी है। Next question number 7, weight of Naveera. एक और जो है वो वेट गिवन है, किसी भी गर्ल का वेट गिवन है, ठीक है, ऑन the earth, अर्थ की सरफेस के ऊपर। What will be Naveera's weight at the surface of moon? तो सरफेस ऑफ मून के ऊपर उसका वेट कितना होगा, जिसको डब्ल्यू एम से जाहिर कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर वेट गिवन है और ये भी वैल्यू गिवन है। अच्छा, इसके अलावा अगर ये सवाल पेपर में आएगा तो एक वैल्यू और गिवन होगी, वो मैं डेटा में लिख देता हूँ। फिलहाल क्यों नहीं दी हुई है, क्योंकि बुक आपके पास है, आप बुक से देख सकते हो वैल्यू, बट पेपर में वो वैल्यू गिवन ही होती है। So weight of Naveera, weight given है और ये है on the surface of earth, जिसको हम सीधा सीधा डब्ल्यू से शो करते हैं, 700 न्यूटन, ठीक है जी। और इसके अलावा हमें वेट मालूम करना है on the surface of moon, weight on the surface of moon, जिसको मैंने कहा कि हम शो कर देंगे डब्ल्यू एम से, ठीक है। और उसके लिए उसके लिए हमें गिवन होना चाहिए value of g on the surface of moon, कि मून पर वैल्यू ऑफ जी कितनी होती है, जिसको जी एम से जाहिर कर देते हैं। ये गिवन होगी आपको, याद भी कर लो तो क्या है, लेकिन ये कि गिवन ही होती है। 1.63 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है ना, जो कि अर्थ की वैल्यू ऑफ जी का 1/6 होती है। तो ये आपको गिवन होगी, इसके लिए आपने परेशान नहीं होना है, ठीक है जी। अब प्रॉब्लम क्या है, अगर मैं मालूम करना चाहता हूँ weight of Naveera on moon, moon पर अगर मैं उसका वेट मालूम करना चाहता हूँ तो फॉर्मूला क्या बनेगा मून के लिए, वैसे होता है W is equal to M G. अभी क्या बन जाएगा, अभी बन जाएगा डब्ल्यू एम, क्योंकि मैं कह रहा हूँ वेट ऑन मून, और जी एम हो जाएगा, यानी कि value of G on the surface of moon. तो गिवन ही हमें वैल्यू बेसिकली, लेकिन एक प्रॉब्लम है जो कि हमें यहाँ पर एड्रेस करनी पड़ेगी, वो ये है कि मुझे एम नहीं पता। तो हम ना यहाँ पे पहले एम मालूम करेंगे। एम मालूम करने के लिए हम नॉर्मली वेट का फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, डब्ल्यू बराबर होता है एम जी के, जो कि on the surface of earth होता है। लिख भी देता हूँ, on the surface of Earth, Earth की सरफेस के ऊपर। तो W कितना है, 700 है, मास मालूम करना चाह रहे हैं, और अर्थ की वैल्यू ऑफ g होती है 9.8, तो 700 डिवाइडेड बाय 9.8 आ जाएगा m, ठीक है, उसका मास आ जाएगा Naveera का। तो ये हो जाएगा 700 डिवाइडेड बाय 9.8, ये आ गया 71.4 किलोग्राम, ठीक है। अब याद रखिए मास ना कांस्टेंट रहता है, अगर मैं कहीं पे भी जाता हूँ, अम, स्पेस में या अर्थ से कहीं भी ट्रैवल करता हूँ तो मास चेंज नहीं होता, वेट चेंज होता है। तो यही मास यहाँ पे पुट करना पड़ेगा इक्वेशन 1 में। इक्वेशन 1 इंप्लाइज that क्या बनेगा, weight on the surface of moon बराबर आएगा मास है 71.4 multiply by value of g on the surface of moon 1.63, जो कि गिवन ही होगी, तो 71.4 into 1.63 is equal to 116.3, ठीक है, 38 है तो चलो पूरे लिख देता हूँ। ये हो जाएगा उसका weight on the surface of moon. आप देख सकते हो यहाँ पर जो उसका वेट है वो 700 है और वहाँ पे अच्छा खासा कम हो गया, सिर्फ 116.38 होगा। तो इंसान का जो वेट होता है ना तकरीबन वो 1/6 हो जाता है अगर हम Moon पर जाते हैं, क्योंकि वहाँ की वैल्यू ऑफ g भी अर्थ की वैल्यू ऑफ g का 1/6 है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। और एक planet है, उस planet की खास बात ये कि उसका मास जो है वो 4 टाइम्स है अर्थ के मास के। इसका वन बाय वन में डेटा लिखता रहता हूँ क्योंकि आपने समझना है थोड़ा। तो उस planet का हमें मास गिवन है, mass of planet, क्या नाम दूँ उसको, आ, सिर्फ और सिर्फ चलो एम से शो कर देते हैं, ठीक है। उस planet का मास है और वो बराबर किसके है, 4 टाइम्स अर्थ के, यानी कि 4 टाइम्स का मतलब गुना, 4 गुना है mass of Earth के। वो जो भी planet है उसका मास एम है और वो अर्थ के मास का कितने गुना है, अर्थ के मास का 4 गुना है। And radius 2 times that of Earth, और उसका जो radius है वो 2 गुना है अर्थ के radius से, यानी कि अगर उसी का मैं radius लिखूंगा, radius of planet, तो जस्ट are से शो कर देते हैं। ये कितने गुना है, ये 2 गुना है अर्थ के radius के, 2 गुना है अर्थ के radius के। तो मैंने लिख दिया 2 times of radius of Earth, 2 गुना, 2 नहीं है, 2 गुना है radius of Earth के, तो 2 times of radius of Earth. और हमें पता है वैल्यू ऑफ g क्या होती है अर्थ पर, value of G on Earth, Earth के ऊपर वैल्यू ऑफ g कितनी होती है उसको g से जाहिर करते हैं। 10 गिवन है, मैंने कहा था ना अगर किसी Numerical के अंदर 10 गिवन हो तो it means हमें 10 ही यूज़ करनी है, ठीक है जी। तो ये g की वैल्यू आ गई और हमें मालूम करनी है उस planet के ऊपर value of G, value of G on planet, वो जो planet है उसकी बात हो रही है, तो अब इसको क्या करते हैं, g प्राइम कर देते हैं, कुछ डिफरेंट नेम देना है तो g प्राइम कर दिया ताकि आपको याद रहे, अलग से एक नाम आ रहा है। अब देखिए एक फार्मूला जो है ना वैल्यू ऑफ g का बड़ा सिंपल सा है। हमें पता है वैल्यू ऑफ g बराबर होती है capital G M E over R E का स्क्वायर। तो आप सोचोगे ये फार्मूला कहाँ से आया, तो याद रखिए ये वाला फार्मूला आया था जब हम लोगों ने mass of Earth derive किया था। mass of Earth का लेक्चर अवेलेबल है, उसमें आप जाके देख सकते हो। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ऐसा आया था कि स्मॉल g की वैल्यू आ गई थी, उसी को हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, capital G M E over R E square. और ये वैल्यू कहाँ की है, ये है on the surface of earth, क्योंकि अर्थ की वैल्यू ऑफ g है तो ऐसे ही लिखेंगे। लेट से इसको इक्वेशन वन कर देते हैं, बाद में मुझे इसका हवाला देना पड़ेगा। अच्छा जी, अब अगर मैं वैल्यू ऑफ g लिखना चाहता हूँ उस planet के ऊपर, on the surface of planet, ठीक है ना, उस planet की सरफेस के ऊपर, तो अब क्या फ़र्क आएगा? उस planet की जो वैल्यू ऑफ g है उसको डेटा में मैंने g प्राइम का नाम दिया है तो g प्राइम लिखूंगा। कैपिटल G चेंज नहीं होता, हमेशा सेम रहता है। लेकिन अगर उस planet की बात हो रही है तो जैसे यहाँ पे mass of Earth लिखा हुआ है, वहाँ पे उस planet का मास आएगा, और planet के मास को मैंने किसे शो करा हुआ है, एम से, और planet के radius को आर से शो करा हुआ है, तो डिवाइड में क्या आ जाएगा, आर का स्क्वायर। अब जो वैल्यूज़ डेटा के अंदर लिखी हैं वो पुट करो। g डैश बराबर आएगा कैपिटल G, एम की जगह पर आएगा ये पूरी value four times of M E, पूरी वैल्यू लिखनी पड़ेगी four times of M E, और डिवाइडेड बाय are का स्क्वायर। Are की पूरी वैल्यू क्या लिखी हुई है, आर की वैल्यू लिखी हुई है टू RE के बराबर, तो टू RE और इसका करना पड़ेगा स्क्वायर क्योंकि आर के ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है। अब एक छोटा सा जो बात है आप जहन में रखिए, नंबर्स को अलग लिखो, वेरिएबल्स को अलग लिखो। इस Numericals को सॉल्व करने की यही एक टेक्निक है, नंबर्स अलग वेरिएबल्स अलग। तो g डैश बराबर आएगा फोर अलग आ जाएगा, और डिनोमिनेटर से देखो RE के साथ टू लिखा हुआ है तो टू और इसके ऊपर स्क्वायर भी लगा हुआ है, तो टू का स्क्वायर फोर, और बाकी जो वैल्यूज़ बची हैं उनको इधर ही लिख दो, G M E over R E का क्या बचा है, स्क्वायर। ठीक है जी, अब क्लियरली नज़र आ रहा है फोर से फोर हो गया कैंसिल, और आप नोट करिए कि ये जो पूरी चीज़ लिखी हुई है वो इक्वेशन नंबर वन के तहत किसके बराबर है, वो बराबर है स्मॉल g के, ये जो पूरा ब्रैकेट लिखा हुआ है। इसका मतलब इस केस के अंदर g डैश सीधा सीधा किसके बराबर आ गया, g के। और आखिरी स्टेप में हम चाहें तो हम g की वैल्यू पुट कर सकते हैं जो कि गिवन है, वो गिवन है ten metre per second square. इसका मतलब एक ऐसा planet जिसका mass Earth के चार गुना हो और जिसका radius Earth के दो गुना बड़ा हो, तो वहाँ पे भी वैल्यू ऑफ g उतनी ही होगी जितनी की वैल्यू ऑफ g होती है Earth पर, यानी कि ten metre per second square. तो दिमाग बना के रखो, फोर की जगह पेपर में कुछ और भी गिवन हो सकता है, पैटर्न सेम रहेगा, ये नंबर चेंज हो सकते हैं। ठीक है जी।
Question number 12, evaluate the acceleration due to gravity in terms of, uh, mass of Earth. Value of g चाहिए ME के, uh, फॉर्मूले के लिहाज से और RE के लिहाज से, यानी कि ऐसे फॉर्मूले चाहिए जिसमें ME और RE लिखा हुआ हो और कैपिटल G भी लिखा हुआ हो, यानी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं चाहिए, ME, RE और G आंसर में होना चाहिए। At a distance twice the Earth's radius, at a distance one half the radius, Earth radius, one half होगा। तो ठीक है, देख लेते हैं किस तरीके से सॉल्व करना है। तो पहला जो केस गिवन है ना, पहला केस गिवन है फॉर एग्जांपल ये है हमारे पास, अ, अर्थ और ये है हमारे पास radius of Earth, जिसको हम शो करते हैं RE से। अगर हम इसका डबल ऊपर चले जाएं, ट्वाइस का मतलब होता है डबल, यानी कि जितना ये RE का distance है, एक RE और ऊपर और एक RE और ऊपर चले जाएं, तो इस पॉइंट के ऊपर अगर कोई बॉडी चली जाती है तो क्या होगी उसकी वैल्यू ऑफ g, ये हमें कैलकुलेट करना है। जितना अर्थ का radius है, अगर उसका डबल मैं सरफेस से ऊपर चला जाऊं, यानी कि तीन RE का फ़र्क हो जाए सेंटर से, तो बताइए वैल्यू ऑफ g कितनी हो जाएगी। तो डेरिवेशन टाइप है बेसिकली ये। पहले केस के अंदर जो नया distance है, जिसको मैं RE प्राइम कह रहा हूँ, वो कितने RE के बराबर हो गया, एक दो तीन RE के बराबर हो गया। RE प्राइम बराबर हो गया थ्री RE के, यहाँ से लेके यहाँ तक ये बन गया RE प्राइम, तो ये तीन RE के बराबर आ गया। तो मुझे मालूम करनी है वैल्यू ऑफ g, जिसको मैं शो कर दूंगा g प्राइम से या g डैश से। और सेकंड पार्ट में कह रहे हैं कि अर्थ से उतना ऊपर चले जाओ जितना कि अर्थ का radius है उसका आधा ऊपर चले जाओ। मिसाल के तौर पे मैं ये अर्थ बना रहा हूँ, तो ये अर्थ है, अर्थ का radius है RE, और ये इसका आधा अगर मैं ऊपर चला जाऊँ तो इसका आधा कितना होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक होगा, ये कितना हो गया RE, one upon two RE हो गया। मैं के लिख देता हूँ क्लियरली, RE अपॉन टू भी लिख सकते हो या one upon two RE भी लिख सकते हो। एक RE और ये आधा RE, अगर हम इधर पहुंच जाते हैं तो वैल्यू ऑफ g कितनी हो जाएगी ये हमें मालूम करना है। तो सेकंड पार्ट का भी g प्राइम नाम देंगे। इस मरतबा कितने RE हो गए, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, एक और आधा, एक और आधा का मतलब क्या होता है डेढ़, डेढ़ को 1.5 भी लिख सकते हैं और थ्री अपॉन टू भी लिख सकते हैं, तो 1.5 RE, यहाँ पे तीन RE हो गए, यहाँ पे डेढ़ बना है ना, एक और आधा 1.5, तो हमें g प्राइम की वैल्यू चाहिए। ठीक है जी, अब पेपर में कुछ भी बना के दें आपने जो है ना सॉल्व इसी तरीके से करना है जैसे मैं समझा रहा हूँ। अब आपको पता है एक्चुअल वैल्यू ऑफ g क्या होती है, जो फॉर्मूला अभी मैंने बताया था, capital G M E over RE का स्क्वायर। इस फॉर्मूले को नहीं बदलना है, इक्वेशन 1 करेंगे उसको देखते रहना है। पहले केस में क्या गिवन है, पहले केस में गिवन है कि g कुछ नया हो जाएगा, यहाँ पर जाके g प्राइम, कैपिटल G नहीं बदलता, अर्थ का मास भी नहीं बदलेगा हमारे ऊपर जाने से, हाँ radius बदल गया। अब हम RE नहीं लिखेंगे बल्कि हम लिखेंगे RE प्राइम का स्क्वायर, ये पहला वाला केस।
RE का स्क्वायर लिखते हैं तो RE प्राइम का स्क्वायर आ जाएगा। सो कैपिटल G अपनी जगह पर है, ME अपनी जगह पर है, सिर्फ फ़र्क क्या आएगा, जो RE की वैल्यू उसे पुट करो 3 टाइम्स ऑफ RE और इसका लिखना पड़ेगा स्क्वायर। हमने क्या करा है, जो RE प्राइम है ना उसकी जगह पे उसकी वैल्यू पुट कर दी जो कि तीन RE के बराबर है। इस तरफ G प्राइम चल रहा है, अभी क्या करेंगे, G प्राइम बराबर आएगा G ME over 3 का स्क्वायर 9 और RE का स्क्वायर RE स्क्वायर। 9 को थोड़ा सा अलग करके लिखो, वन अपॉन नाइन हो जाएगा और क्या क्या अलग हो जाएगा, G ME अलग हो जाएगा और RE का स्क्वायर अलग हो जाएगा। अब आप नोट कीजिए ये वाली वैल्यू किसके बराबर होती है, इक्वेशन नंबर 1 के तहत ये पूरी वैल्यू बराबर होती है G के। तो हमें सिर्फ क्या काम करना है, हमें इसी की मदद से हम लिख सकते हैं कि जो G प्राइम है वो बराबर होगा 9 times of actual value of G के। ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे उन्होंने कहा था आंसर आप G ME और RE की फॉर्म में दो इन टर्म्स ऑफ, तो ये भी हमारा रिजल्ट हो सकता है। दोनों आंसर्स हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। सेकंड जो पार्ट था उसके अंदर क्या गिवन था, अगर मैं लिख देता हूँ G का फॉर्मूला तो वो होता है कैपिटल G ME over RE का स्क्वायर, बट यहाँ पे गिवन क्या था, G प्राइम, सेकंड पार्ट है ना, तो अगर मैं इसको लिखता हूँ G प्राइम तो बराबर आएगा, कैपिटल G नहीं बदलेगा, mass of Earth नहीं बदलेगा, लेकिन RE की जगह पे RE प्राइम का स्क्वायर आ जाएगा। ये सेकंड पार्ट वाली वैल्यूज़ होंगी। तो G प्राइम बराबर आएगा कैपिटल G ME over RE prime कितना है सेकंड पार्ट में, 1.5 ऑफ RE, 1.5 ऑफ RE और इसका लिखना पड़ेगा स्क्वायर। ठीक है जी, G ME over 1.5 का स्क्वायर, 1.5 का स्क्वायर करेंगे 2.25 आएगा और इधर आ जाएगा RE का स्क्वायर। अब वैसे ही आंसर सही है G डैश का in terms of G ME over RE square, but MCQs में या अलग से पूछा जा सकता है, तो आप इसको रीअरेंज कर लो, 1 ओवर 2.25 और जो बाकी वैल्यूज लिखी हुई हैं G ME over RE का स्क्वायर, ये चीज़ किसके बराबर आती है, ये पूरी चीज़ बराबर आती है स्मॉल g के इक्वेशन 1 के तहत। तो हम लिख सकते हैं कि वैल्यू ऑफ g जो है अगर मैं उसको डिवाइड कर दूँ 2.25 से तो हमें वैल्यू ऑफ g मिल जाएगी इन सेकंड केस। ठीक है, दोनों आंसर्स आ गए, ये वाला भी ये वाला भी। नाउ लास्ट रह गया हमारे पास एक numerical, numerical नंबर 13, calculate the speed of satellite. Satellite की स्पीड चाहिए जो कि ऑर्बिट कर रही है अराउंड अर्थ, ठीक है ना, अर्थ के अराउंड ऑर्बिट कर रही है, और कंडीशन ये गिवन है कि उसका एल्टीट्यूड जो है वो है 400 kilometers, उसका एल्टीट्यूड 400 kilometers है अबव द अर्थ सरफेस। ये एल्टीट्यूड है, एल्टीट्यूड को हम एच से शो करते हैं। बाकी स्पीड ऑफ satellite मालूम करनी है जिसको वी से जाहिर करेंगे।
तो डेटा बनाते हैं सबसे पहले। डेटा के अंदर क्या क्या आ गया? सबसे पहले स्पीड ऑफ satellite हमें चाहिए। स्पीड ऑफ satellite we से जाहिर कर रहे हैं, ये फाइंड करना है। और एल्टीट्यूड गिवन है, हाइट गिवन है, तो एल्टीट्यूड कह लो हाइट कह लो, ये गिवन है 400 kilometers. बट हमें सॉल्व करना होता है मीटर्स में, तो हमें इसको किलोमीटर में करना पड़े, सॉरी हमें मीटर्स में करना है, तो किलोमीटर से मीटर में जाना है। किलोमीटर से मीटर में जाने के लिए मल्टीप्लाई कराते हैं थाउजेंड से। सो 400 मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड ये हो जाएगा 4 के बाद 1 2 3 4 5 जीरोज़ हैं, तो इसको लिख सकते हैं 4 एक्सपोनेंट 5। नहीं तो आप 4 के आगे 5 ज़ीरो लगा सकते हो। साइंटिफिक नोटेशन भी सही है, मैथमेटिकल भी सही है। ठीक है जी। तो क्या फार्मूला था? फार्मूला याद है? स्पीड ऑफ satellite मालूम करने के लिए उसी को आपने यूज़ करना है। Speed of satellite is given by v is equal to under root capital G M E over R E plus H. ठीक है ना, ये सिंपल सा फार्मूला है, याद रखना है आपने। जिस स्पीड के साथ ऑर्बिट करती है satellite around Earth, तो वैल्यूज पुट करेंगे। Square root of capital G 6.67 coulombs, sorry Newton's constant जो है ना, gravitational constant, वो ये होता है 6.67 exponent minus eleven. Mass of earth 6 exponent 24, 6 exponent 24, ये याद करना है और अक्सर गिवन भी होगा। Divided by R E plus H. तो radius of Earth कितना है? Radius of Earth होता है 6.4 10 raise to the power 6, और प्लस इसमें आपको करना पड़ेगा कितना? प्लस आपको करना पड़ेगा इसमें 4 एक्सपोनेंट 5। या एक छोटा सा काम और बताऊं आपको, एक छोटा सा काम है बहुत, वो ये है कि दोनों की पावर सेम कर लो, ऐड करने में आसानी हो जाएगी। ये जो मैंने लिखा है ना 4 एक्सपोनेंट 5, अगर इसकी एक्सपोनेंट 6 करनी है तो डेसिमल को एक और शिफ्ट कर देंगे तो ये 0.4 एक्सपोनेंट 6 हो जाएगा, ऐड करने में आसानी होगी। डेसिमल अभी 4 के बाद लगा हुआ है, अगर इधर एक मरतबा शिफ्ट कर दूंगा तो 0.4 हो जाएगा, एक्सपोनेंट 6 हो जाएगा। इससे आप देखेंगे तो ऐड करने में बहुत आसानी हो जाएगी, वरना अगर आपको ऐड करना आता है तो कन्वर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ऊपर के नंबर्स अलग, वेरिएबल्स अलग, और सॉरी एक्सपोनेंट्स अलग। 6.67 मल्टीप्लाई बाय 6 और 10 की पावर माइनस इलेवन लिखा हुआ है और 10 की पावर 24 लिखा हुआ है। डिवाइड में ये आ गया 6.4 और ये आ गया 0.4, कन्वर्ट कर दिया था ना। 6.4 में 0.4 ऐड कर दो, 6.4 0.4 ये हो जाएगा 6.8 और एक्सपोनेंट सेम आता है।
तो ये तरीक़ेकार है, जब एक्सपोनेंट सेम है तो सीधा सीधा ऐड कर सकते हैं। 6.4 में सीधा सीधा 0.4 ऐड कर दिया तो एक्सपोनेंट 6 एज इट इज़ आ गया। ऊपर सिंप्लीफाई कर लो, क्या क्या आ गया, ये नंबर्स को अभी भी अलग कर सकते हो, सिर्फ इनको अलग से सॉल्व कर लो, ठीक है। बाकी बात देखते हैं। तो ये हो जाएगा 6.67 मल्टीप्लाई बाय 6 और डिवाइड में लिखा हुआ है 6.8। इसको सिंप्लीफाई करके आंसर आ गया 5.88। इसको यहाँ लिख लो 5.88। एक्सपोनेंट कितना हो गया, माइनस का 11, बेसिस सेम पावर्स को ऐड करते हैं 24, और नीचे वाली जो पावर है ऊपर जाके माइनस हो जाती है तो ये माइनस सिक्स हो जाएगा और अंडर रूट लगा हुआ है, ठीक है जी। तो v की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, v की वैल्यू आ जाएगी, यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे अंडर रूट 5.88 10 रेस टू दी पावर क्या बन गया, 24 माइनस 11 लिखा हुआ है और माइनस का लिखा हुआ है 6, ये आ जाएगा 10 रेस टू दी पावर 7। अब फिर वही बात है, साइंटिफिक कैलकुलेटर हो तो इसको बड़ी आसानी से सॉल्व कर लिया जाए, लेकिन साइंटिफिक कैलकुलेटर यहाँ पर है नहीं, तो हमें कुछ एक टेक्निक मैं आपको सिखाता हूँ इसको सॉल्व करने के लिए, उससे आप इसे सॉल्व करिएगा। ये जो पावर है ना, इधर जो पावर लगी हुई है, अंडर रूट का मतलब भी आपको पता ही होगा, ये जो पावर है इस पावर को आप क्या कर लीजिए, इस पावर को आप इवन नंबर में ले आओ किसी तरीके से। ये 7 है ना, तो बस कोशिश करो कि ये इवन नंबर में आ जाए। इवन नंबर में लाने के लिए या तो आप इसको 6 कर सकते हो या तो आप इसे 8 कर सकते हो, दोनों में से कोई भी एक काम कर सकते हो। तो हम क्या करेंगे, हम इस डेसिमल को इधर शिफ्ट करेंगे। जब भी डेसिमल को राइट साइड पे शिफ्ट करते हैं, जब भी डेसिमल को राइट साइड पे शिफ्ट करते हैं तो पावर में से जितनी शिफ्ट करते हैं उतनी पावर माइनस हो जाती है। तो एक शिफ्ट करूंगा तो ये बन जाएगा 58.8 इंटू 7 में से 1 पावर माइनस कर दो, क्योंकि एक डेसिमल शिफ्ट करा है तो एक्सपोनेंट 6 हो जाएगा। और स्क्वायर रूट को अलग अलग लिख सकते हैं, यहाँ पे भी स्क्वायर रूट आ गया और यहाँ पे भी स्क्वायर रूट लगा सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप, 58.8 का स्क्वायर रूट अगर लिया जाए 58.8 का, तो ये आ जाएगा 7.66। और ये जो लिखा हुआ है ना 10 की पावर 6, स्क्वायर रूट का मतलब होता है पावर 1/2। स्क्वायर रूट का मतलब पावर 1/2 होता है, तो 2 वन ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स। तो फिर आप इसको सॉल्व कर सकते हो। सिंपल कैलकुलेटर से इसको सॉल्व करने का वाहिद यही तरीक़ेकार है। हाँ, साइंटिफिक हो तो बहुत आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, पर वो हमारे पेपर में अलाउ होता नहीं है, ठीक है जी। तो ये हो गए हमारे आ, सारे के सारे Numericals Gravitation के, आ, कुछ मुश्किल कुछ आसान, बट आई होप मैं समझाने में कामयाब रहा हूँ। If you have any queries आप लिख सकते हो कमेंट सेक्शन में। अल्लाह हाफिज़।